सारे नों मेरे वलों सात शिर्य काल जी आज मैं तो डिनल शियर करांगी मलाइक ओफ देदी रेस्पी जिसनों आपका कर विच रेस्ट्रों तो भी जादा टेस्टी बना सकते हाँ जे तुसी मेरे चैनल ते नमी होता प्लीज मेरे चैनल नों सब्सक्राइब कर दो तांकि नेक्स्ट वीडियो तहड़े तक आजावे इस रेस्पी लेए दो लीटर दुद्ध तो पनीर बना लिया है ते होन इस ता कदुकश कर लेना है ते इस तो बाद 6 मीडियम आकार दे अलू लाये हान जीना नों तिन सीटियां लवा के बॉयल कर लेया है ते उस तो बाद कदुकश कर लेना है ते होन इन दोना नू अपने मिक्स कर लेना है ते इस रेस्पी लेई अलू प्राणे लेने हैं क्योंकि जे अपन नमी अलू यूज कर दे हां ता जदो अपन इस दे कोफते बनांदे हां ता ओ जल्दी जोड़ दे नहीं ते इस दे विच एक चमच नमक एक चमच लाल मिल्च ते एक चमच जीरा पाके इन नू मिक्स कर लेना है इस दे विच तुसी अरारोट जा मैदा दुना चो कुछ भी मला सकते हो मैं इस दे विच मैदा यूज कर रही हैं तुसी देख सकते हो इसनू अपने चंगी तरह मैश कर लेना है ते होन इस देविच इक चमच आद्रक, अद्धी चमच हल्दी ते अद्धी चमच इस देविच आमचूर पाउडर मिला के इसनों चंगी तरह गुन लेना है इस मिक्स्ट्रल तो ती कोफते बन के त्यार हुन दे हान जे तुसी काट बनाना चांदे हो तुसी पनीर ते अलू काट लाय सकते हो तुसी देख सकते हो कि इस देविच मैदा फिर मलाया ता कि जद्वापा कोफते बनान दे हां ता जड़े कोफते ने हो चंगी तरह गोल गोल बन जांग कोफते तुसी बिना फिलिंग तो भी बना सकते हो पार मैया इस दे विच बदाम ते काजू ब्रीक कट ले हां ते थोड़ी जड़ी छोटी लैची मिला लई है तुसी इस दे विच किश्मिश भी मला सकते हो पहला इस दा छोटा जया पेड़ा बना लेना है ते होन इस दे विच कटे होई बदाम ते काजू पाल लमागे ते फिर इस दा गोल गोल कोफता बना लेना है सारे कोफते एदधा ही तियार कर लेने हान तुसी देख सकते हो ते इस तो बाद इसनों आपा तलांगे जेता हनों एहे पैर लग रहा है कि कोफते टोटरे हान तुसी देख सकते हो तुसी देख सकते हो कि इदधा ही आपा सारे कोफते तियार कर लेने तुसी देख सकते हो तुसी जोदो पहला फ्राइ करने हां ता तुसी इस देविच एक दो कोफते पाके चेक कर लेने हां कि एहे टोटता नी रहे जे टोट रहे हां ता इस देविच आपा मैंदा होर मिलाल मागे तुसी देख सकते हों कि जड़ी गयास दी फ्लेमा ओहो मीडियम रखी हुई है जड़े आपा कोफते ने ओहो काट ते थोड़ी जी मीडियम फ्लेम ते ही बना अनेहन क्योंगी ज़े आपा हाई फ्लेम काल देती गयास दी ता जड़े कोफते ने ओहो बन के बहुत जल्दी त पर उपरों काले ते भीचों कच्छे रहें अंगे, इस कारके क्यास दी फ्लेम मीडियम ते लो ही रखनी है, तुसी देख सकते हों कि आपाने एक-एक करके सारे कोफते बिच पादेने हान, इस दे विच जादा कोफते भी नहीं पोने, क्योंकि जोदो आपा इंदनों हला मागे, ता इस दे विच पेस होनी चाहिन दी है, जिड़े कोफते हों दे हान, इह बोहत ही सौफ्ट हों दे हान, इस जल्दी ही टोट जादे हान, इस कारके आपा इंदनों जल्दी नहीं हलो न, जोदो एह आपन लगेगा कि थोड़े चा ब्राउन जे हो गया, ता आपा इ दे वी एददा ही सारे फ्राइ कर लेने हान, कोफते हो जेड़ा में इस दे विच मैदा मिलाया है, वो कारही बनाया है, जिड़ा अपना कंक वाला आटा हुंदा, जेस सी रोटी बनां दे हा, उसे तोही मैदा त्यार किता होया है, जो की अपनी सहित लई वी वदिया क्योंकि जेड़ा मार्किट वाला म्यादा हुंदा है उस दे विच बिल्कुल भी फाइवर नहीं हुंदा तुसी देख सकते हो कि अपां सारे कोफते एद्धा ही तियार कर लेने हान ते विच तड़काला मांगे एक काट श्री सरूंदे तेल दी ले है इस दे विच थोड़ी तो एहे थोड़ा जे आप पुन्या जावेगा ताइस देविच छे मीडियम अकार दे प्यास काटके पाल लेने हान ते चार हरिया मिर्चा उवी काटके पाल लेने हान ते जदू एहे थोड़ा जे लाइट कलर दा होएगा प्यास ताइस देविच तेन मीडियम अकार दे टमाटर कटके पाल लाने हा न ते एनना नुवी सिर्फ पंच कमेंट तेक ही पुन नना है जोद तेक टमाटर थोड़े जे सौफ्ट ना हो जा न उस्तो बाद इसनू थोड़ा जया पक्खे नीचे राख के उसतो बाद इसनू ग्राइंडर देविच पाके ग्राइंड कर ला ते इसनू थोड़ा गरम करनतो बाद इस देविच काजू ते बदाम पालेने हान तुस्थे इसने विच खरबूजे दे बीज भी पासकते हों तुस्थे देख सकते हों कि इसनू अपन थोड़ा जया पोन लाना है ते उसतो बाद इनना नुवी अपने जिड़ा प्याज वहला तड़का सीगा उस देविच पाके इसनू भी ग्राइंड कर लेना है इसनू दो तिन मिंट लग दे हन पुनननू जी तुसी ड्राइफ रूट्स दी क्वांटिटी ज्यादा लेनी है ता तुसी ज्यादा भी पासकते हों क्योंकि चुदो अपर ड्राइफ रूट्स तजीडी ग्रेवी हुन दिया उस दा टेस्ट बहुत ही वदिया हुन दा है तेजी होना पां फिर द्वारे तड़का लामा गे इस देविच मैं एक चमच देसी कीदा लेया है ते एक चमच फिर हल्दी पाद लेई है ते होन तेल थोड़ा है काट लाग दा सीगा फिर मैं झां ने काट आ टिर होना पां फिर हला कि थोड़ा पा लेया है तुसरी खिल्लक भी ले किए तुसा की लिए तुसी शरूंद तेल भी ली लै सकते हूं जेल आपने ग्राइंड केता होया है अहुँ सक्फास हुआ मिक्सर तुसी देख सकते हूं कि अपने सारा इदा ही पर भी ता तुसी इसनु जोदो अपने हल्दी पाई उदों ही पा सकते हो नहीं इसनु अपन जोदों हे थोड़ा जाब बन जावेगा तो उस तो अपन बाद पामागें ते जिड़ा नमका ओ इसले नहीं पाया क्योंकि जोदो अपन नमक पा दिनने हा ता जिड़ी इह ग्रेविया जोदो अपन इस देविच मलाई पामाँगे ता जिड़ी मलाई ओ फट सक दिया इस करके नमक अपन बाद बिच आड़ करांगे तुसी देख सकते हों कि जोदो इस देविच की छड़न लग जावे इह ग्रेवी ता इस देविच आपन एक गलास पानी दा पाला माँगे जिस ग्राइंडर देविच आपने ग्राइंड किता सिगा उसे देविच एक गलास पानी दा पाके इस ग्रेवी देविच पादे म तुसी देख सकते हूं कि एहे क्यों चड़न लग गई है ग्रेवी ता होन इस देविच आपां पानी मिक्स करांगे जेडी पानी दी क्वांटटिया उहो तुसी पहला काट ही लेनी है क्योंकि जोदो इस तो भाद आपां इसनों बॉइल करांगे ता जेडी ग्रेविया उस तुसी बहुत शिटे और ये तांगर के पानी सिर्फ थोड़ा ही पोना है पहला तुसी जिननी क्वांटटिय देविच तोड़ी ग्रेविया तुसी उस अकॉर्डिंग पानी पासकते हूं क्योंकि यही ग्रेवी थोड़ी ज्यादा इस करके मैं इस देविच एक गलास पा सकते हूं तुसी देख सकते हूं कि होन इस देविच आपा मलाई पामागे मलाई दे चार चमचे पाए हन छोटे चमचे पाए हन पूरा पार के तुसी देख सकते हूं तुसी मलाई दी क्वांटटिय काट जांबाद कार सकते हूं जेड़ी इह ग्रेविया इह बहुत त्रि जा देखाते हैं, जि मैं तुसी कल्ले अलुआ दे कौफ्ते भी बना सकते हूं, जा फिर पनीर दे विच ख़ुआ पाके उच्थे भी कौफ्ते बन दे हन, तुसी देख सकते हूं, कि अपनी चड़ी मलाई है, जो दो मिलाई पौनी है, तह गैस दी फ्लेम बिल्कुल लो कर द ते उस तो बाद इसनों मिक्स कर लेना है तुसे देख सकते हूं कि मैं होने इस देविच एक चमच नमकदा मिलाया है ते एक चमच ही गरम साला पाया है तुसे इस देविच होन तन्या पाउडर भी पा सकते हूं मैं तन्या पाउडर अलग तो इस लए नहीं पहुंदी क्यों अलागतु ना पौना पवी तुसी देख सकते हूं कि ग्रेवी ने क्यों उछाड़ दिता है ते होन आपा इस देविच पानी मला मांगे ते जड़ी ग्रेवी या उन्नू मिक्स कर ला मांगे जड़ा ही मैं पानी लेया इसनू मैं उबाल लेया सी क्योंगि ज़दा आपा पानी पौन देहां ते जड़ी ग्रेवी या उन्नू सिर्फ दो तिन मिन्ट ही पकोना पैंदा है तुसी देख सकते हूं कि इसनू अपने पतली खाल लेयाना है क्योंगि जड़ों आपा इस देविच कोफते पामागे ते अपने आप ही गाड़ी हो जान दी है इस करके इस थोड़ा जा पैला पतला ही रखांगे ते इस दे विच मैं एक गलास पानी दा पालेया है तुसी देख सकते हूं कि इस दे कुंसिस्टनसी इतना दी रखनी है ते दो मिन्ट ठाक के पकालेना है ते अपनी जड़ी ग्रेविया बन के त्यार हो गई है ते होन आपा इसनू स सर्व कर सकते है जदो तुसी इह सबजी खानिया था ओधों ही सर्व करो तुसी देख सकते हूं कि अपना एक बॉल लेया है इस दे विच पहला कॉफते पालेने हान ते उस्तो बाद इस दे उपर अपना ग्रेवी पामागे जेड़े कॉफते ने तुसी सारे इस ग्रेवी देविच भी पासकते हूं पल जी आप ग्रेवी देविच ज्यादा टाइम ले रख दिते कोफते तो हो बहुत ही सॉफ्ट हो जानगे इसलिए जोदो तुसी खाने हन ओदों ही पासकते हूं तुसी देख सकते हूं कि बाद विच इस देव पर क्रीम पाई है जिसनु की पहला फैट लेया सीगा यह मैं मलाई यूज करें गां ते हूं जी अपनी रेडी है जे तो हनूं मेरी वीडियो वदिया लाग दिया था प्लीज लाइक कर देव ते शियर कर दो थैंक्स फोर वाचिंग माई वीडियो हूं मेल देव अगली वीडियो जा बाई टेक क्यार